नमस्कार। आज देश एक बहुत ही विचित्र दौर से गुजर रहा है और पत्रकारिता के लिए एक निहायत ही मुश्किल दौर। आज जब पत्रकार सरकार से सवाल करता है, जब सामाजिक सरोकार के मुद्दे उठाता है, जब आपके यानी कि युवाओं, बेरोजगार, किसान, वंचितों और अल्पसंख्यकों के मुद्दे उठाता है तो उसे डराया जाता है, उसे नौकरी से निकाल दिया जाता है, उसके दफ्तर पर छापे मारे जाते हैं और कुछ मामलों में तो उसे अपनी जान से हाथ गंवाना पड़ता है, उस पर एफआईआर तक दर्ज कर दी जाती है। हम में से कई पत्रकारों और संस्थाओं ने इसे महसूस किया है, यानी कि पत्रकारिता के जगत में भी एक डर के माहौल को बनाया जा रहा है। पत्रकारिता पहले से कहीं ज्यादा मुश्किल हो गई है। सरकार से सवाल करना, सवाल करना देशद्रोह माने जाने लगा है। ये तमाम बातें आप समझते हैं और इन तमाम बातों को NewsClick अपने मंच से लगातार लाता रहा है। आपके मुद्दे उठाना पहले से कहीं ज्यादा मुश्किल हो गया है, इसलिए आज मैं आपसे एक अपील करने आया हूं। सामाजिक सरोकार की ऐसी पत्रकारिता को करना आसान नहीं है दोस्तों, इसलिए आप में से कई लोगों को हमारा साथ देना होगा दोस्तों। बहुत आसान है, क्लिक कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल पर और ये जो आप ज्वाइन का बटन देख रहे हैं ना, इसको दबाइए। जैसे ही आप ज्वाइन का बटन दबाते हैं तो आपको हमारी सदस्यता के तीन स्टेजेस मिलेंगे या तीन मेंबरशिप के मॉडल्स मिलेंगे। हमारा कंटेंट जैसे आपको पहले मिल रहा था अब भी मिलते रहेगा, मगर अगर आप हमारा साथ दें इस मेंबरशिप को ग्रहण करके तो हमारे हाथ और मजबूत होंगे। और हमारा वादा आपसे कि जिस तरह से हम अपनी पत्रकारिता करते रहे हैं, पहले करते रहे हैं, वो आगे भी करते रहेंगे, बगैर डरे बगैर झुके। वो तो कभी नहीं बदलने वाला है और वो आपने समझ भी लिया होगा। बावजूद इसके कि इस न्यू इंडिया में जो सरकार से सवाल करता है उसके पैर में बेड़ियां बांध दी जाती हैं, उस पर अंकुश लगाया जाता है, उसके लिए मुश्किल हालात पैदा किए जाते हैं। बावजूद इसके NewsClick अपने फर्ज से पीछे नहीं हटेगा। इसलिए आपसे मेरी एक अपील कि हमारे हाथ मजबूत कीजिए और हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं अभिसार शर्मा। मैं क्यों ना मोदी सरकार पर सवाल उठाऊं? और अगर मैं मोदी सरकार की संवेदनहीनता पर, उनकी इनसेंसिटिविटी पर सवाल उठाता हूं तो आप लोगों में से कुछ लोगों को तकलीफ होती है। देश में कोरोना से मौतें लगातार बढ़ रही हैं और प्रधानमंत्री ने आज सुबह देश को क्या संदेश दिया? आपके स्क्रीन्स पर प्रधानमंत्री यह कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल के जो आखिरी चरण का मतदान है उसके लिए जोरदार तरीके से वोट डालें, कोरोना का ध्यान रखते हुए। प्रधानमंत्री, आपके पास मंचों की कमी नहीं है जहां आप लोगों की संवेदनाओं, उनके दर्द को संबोधित कर सकें। एक सरकार का क्या काम होता है? एक सरकार का यह काम होता है ना कि आप लोगों को Oxygen दिलवाएं, दवाइयां दिलवाएं, अस्पतालों में बिस्तर दिलवाएं। आप वो सब नहीं कर पा रहे हैं, मगर आप लोगों के दर्द पर मरहम भी नहीं लगा रहे हैं। आपकी राजनीतिक भूख की बलि न जाने कितने लोग चढ़ रहे हैं। और मैं आपको बताता हूं क्यों। मैं सिर्फ पश्चिम बंगाल की बात नहीं कर रहा हूं कि इस वक्त पश्चिम बंगाल के अंदर किस तरह से कोरोना को लेकर हालात बद से बदतर हो रहे हैं। एक पॉलिटिकल पार्टी की राजनीतिक भूख के लिए आज पूरे पश्चिम बंगाल को कोरोना में झोंक दिया गया है। तुम आज की तारीख में जीत भी गए पश्चिम बंगाल, तो राज किस पर करोगे? लाशों पर, शमशान पर? मगर चलिए पश्चिम बंगाल की बात बाद में करेंगे। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा उत्तर प्रदेश की। यह खबर देखिए दोस्तों, कायदे से इस खबर को हर राष्ट्रीय न्यूज चैनल की पहली हेडलाइन के तौर पर होना चाहिए था, मगर इसे पूरी तरह से दबा दिया गया है। आपकी स्क्रीन पर प्रयागराज के 28 और प्रदेश भर के 550 अध्यापकों की जिंदगी निगल गया कोरोना। पंचायत चुनाव की वजह से अकेले प्रयागराज के लगभग 1000 शिक्षक संक्रमित। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर पंचायत चुनाव होते हैं, हमारे शिक्षा मित्रों, संविदा में जो शिक्षक हैं उन्हें ड्यूटी पर लगा दिया जाता है बगैर किसी सुरक्षा के। नतीजा आपके सामने, अखबार ये दावा कर रहे हैं 550 लोगों की मौत हो गई। ये देखिए एक और खबर, प्रदेश के 550 शिक्षकों की जिंदगी निगल गया कोरोना। आज मैं पूछना चाहता हूं इसकी जवाबदेही किसकी है? इन तस्वीरों को देखिए, बेसिक स्कूलों के 5 और शिक्षकों की मौत। इन चेहरों को देखिए दोस्तों, कुछ युवा हैं आपके स्क्रीन पर, ये नाम देखिए, संजय सिंह, बोहरन सिंह, विजय कुलश्रेष्ठ, सुधीर प्रियदर्शी, नीना ग्रोवर। और ये नीचे देखिए खबर, डीपीएस के स्पोर्ट्स हेड की भी हुई मौत। सीकरी में इंटर कॉलेज के शिक्षक ने तोड़ा दम। झांसी में पंचायत चुनाव कराने वाले 1200 कर्मचारी हुए संक्रमित, 20 से ज्यादा की मौत। हर शहर में मुर्दा नहीं, हर शहर में मौत, और इसे कौन, इनकी दुख को कौन संबोधित कर रहा है, आज मैं आपसे जानना चाहता हूं। ये देखिए, राजस्थान बिहार में 30 लाख मिले, उत्तर प्रदेश में धेला नहीं।
जिन लोगों की पंचायत चुनाव में मौत हुई थी राजस्थान और बिहार में, तो इन्हें इस तरह से 30 लाख रुपए मिले, मगर उत्तर प्रदेश के लोग शिकायत कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं आपके स्क्रीन पर संक्रमित शिक्षकों को 50 लाख का मुआवजा मिले। ढेरों तस्वीरें दोस्तों आपके सामने, मैं आपको बता सकता हूं। देखिए, चुनाव की ड्यूटी करने वाले दो शिक्षकों ने दम तोड़ा। बुखार से पीड़ित शिक्षक गिड़गिड़ाता रहा, नहीं कट, कटी चुनाव ड्यूटी, मौत हो गई। तस्वीर के साथ उसकी फोटो है। वो गिड़गिड़ाता रहा कि मुझे ड्यूटी पर मत भेजो, मेरी तकलीफ, मुझे बीमारी है, मुझे तकलीफ है, मगर फिर भी उसको भेजा गया। आगे देखिए, शिक्षक, शिक्षिका, शिक्षा कर्मी और शिक्षा मित्र के निधन से बेसिक शिक्षा में शोक की लहर। इन तस्वीरों को देखिए, इन तस्वीरों को देखिए, प्रतापगढ़ की यह खबर है। पांच घंटे तक Oxygen के अभाव में प्रवीण यादव रहे तड़पते और फिर उनकी मौत हो गई। एक एक दास्तान सिहरन पैदा करने वाली है दोस्तों, एक एक दास्तान सिहरन पैदा करने वाली है और निशब्द हूं मैं। और यह खबर मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं दोस्तों, जो मुझे शिक्षा मित्र संघ ने भेजी है, उसकी कटिंग। मां की मौत होने पर सिसकियां लेते हुए ड्यूटी निभाता रहा बेटा। यह सैयद रजा चंदौली की खबर है, पढ़ के सुनाना चाहता हूं आपको। चुनाव ड्यूटी में तैनात एक पीठासीन अधिकारी अपनी मां की अर्थी को कंधा नहीं दे सका। मतदान केंद्रों पर ड्यूटी निभाते समय घर से फोन आया कि मां का निधन हो गया है। उन्होंने अधिकारियों से छुट्टी मांगी, लेकिन उन्हें नहीं जाने दिया गया, जिससे वो आंखों में आंसू लिए सिसकते हुए ड्यूटी निभाते रहे। दूसरी तरफ छोटे भाई ने मां का अंतिम संस्कार किया। छोटे थाना के रेवसा गांव निवासी Anoop Kumar Syed Raza national inter college में सहायक अध्यापक के पद पर कार्यरत हैं। वो गिड़गिड़ाता रहा दोस्तों, वो गिड़गिड़ाता रहा। और जब मैं खबर पढ़ रहा था तो मेरे पास कोई शब्द नहीं है दोस्तों, इस अत्याचार के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है। और मुझे खुशी है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने योगी सरकार को फटकार लगाई है। आपके सामने वो खबर। Allahabad High Court issues notice to State Election Commission on 135 teachers' death on poll duty. जी हां, पोलिंग के दौरान जिनकी मौत हुई उसको लेकर 135 लोगों की मौत को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई है राज्य सरकार को। वो राज्य सरकार और वो राज्य सरकार मुख, का मुखिया यानी कि YogiAdityanth, जो ये मानने को ही राजी नहीं है कि कोरोना जो है हालात बद से बदतर हो रहे हैं, लोगों की मौतें हो रही हैं, वो मानने को ही नहीं राजी है। आपको क्या लगता है इन शिक्षा मित्रों की आवाज क्यों सुनेगी ये सरकार? जब सरकार मानने को ही राजी नहीं कि मौतें हो रही हैं, क्यों सुनेगी वो?
और जो योगी जी का अंदाजे बयां है दोस्तों, वो उनके अफसरों में भी दिखाई दे रहा है और मैं आपको बताता हूं क्यों। इस खबर पर गौर कीजिए, Kanpur की खबर है। होता क्या है कि Kanpur के डीएम तिवारी जी बैठक बुलाते हैं और उस बैठक में वो नोडल अफसर को गिरफ्तार करवा देते हैं, निलंबित भी नहीं, गिरफ्तार करवा देते हैं कि आप अपना काम नहीं कर रहे हैं। अच्छा, वो जो नोडल अफसर है उसे दो दिन पहले ही लगाया गया है। अब वो दो दिन में ऐसा क्या चमत्कार कर लेगा तिवारी जी जो योगी सरकार पिछले एक साल में नहीं कर पाई? योगी सरकार तो छोड़िए, मोदी सरकार नहीं कर पाई। और उसकी चर्चा मैं आगे करूंगा, तिवारी जी को मैं बताऊंगा, क्योंकि तिवारी जी दबंग किस्म के डीएम हैं, तो तिवारी जी को मैं जरा हकीकत बताने वाला हूं। मगर पहले मैं आपको खबर बताता हूं क्या आपके स्क्रीन पर। Kanpur में एक तरफ कोरोना संक्रमण की रफ्तार से हड़कंप मचा है, दूसरी तरफ सोमवार रात को डीएम की एक कार्रवाई से पूरे Kanpur के सरकारी डॉक्टर्स में आक्रोश फैल गया है। पुलिस ने कोरोना अभियान से जुड़े डॉक्टर नीरज सचान के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके उन्हें देर रात गिरफ्तार कर लिया। डॉक्टर नीरज सचान पतारा सीएचसी अस्पताल के इंचार्ज थे। दो दिन पहले ही उन्हें कोरोना रैपिड रिस्पांस टीम का इंचार्ज बनाया गया था। रविवार को छुट्टी थी। सोमवार को डीएम ने कोरोना कंट्रोल की मीटिंग की थी जिसमें वो शामिल हुए। इस मीटिंग में डीएम आलोक तिवारी ने उन पर सही से जिम्मेदारी ना निभाने का आरोप लगाकर उन्हें गिरफ्तार करवा दिया। सिर्फ दो दिन पहले डॉक्टर नीरज सचान को नियुक्त किया गया था और सिर्फ दो दिन का गुनाह और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। मैं आपको सुनवाना चाहता हूं कि डीएम आलोक तिवारी कह क्या रहे हैं। देखिए, इनका एक एक शब्द जो वो कह रहे हैं मैं उससे इत्तेफाक रखता हूं। बहुत खूबसूरत बातें कह रहे हैं, मगर इन्होंने कहीं इस बात को संबोधित नहीं किया कि जिस व्यक्ति को दो दिन पहले नियुक्त किया गया था आपने उसे गिरफ्तार करवा लिया। सुनिए क्या कह रहे हैं डीएम साहब।
COVID19 के पेंडेमिक के चलते डॉक्टर्स की विशेष रिस्पॉन्सिबिलिटी है समाज के प्रति और हमारे बहुत सारे डॉक्टर्स इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को जिम्मेदारी से निभा रहे हैं, जिसके लिए समाज उनका हमेशा शुक्रगुजार रहेगा। पर कुछ ऐसे मैटर्स भी सामने आए हैं जिसमें गवर्नमेंट अस्पतालों में और प्राइवेट अस्पतालों में जो डॉक्टर्स ऑलरेडी नौकरी पे थे वे अपनी नौकरी छोड़कर इसलिए जा रहे हैं कि COVID19 पैंडेमिक उन्हें काम ना करना पड़े।
डीएम आलोक तिवारी जी, जिस व्यक्ति को दो दिन पहले नियुक्त किया गया आपने उसे गिरफ्तार कर लिया। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, पिछले मार्च 2020 को, मार्च 2020 को भारत सरकार ने कोरोना को एक बड़ी आपदा मानी थी। बहुत ध्यान से सुनेगा तिवारी जी मेरी इस बात को। मगर उसे आपदा मानने के बावजूद आठ महीने बाद यानी कि अक्टूबर 2020 में उन्होंने Oxygen को लेकर टेंडर्स जारी किए, जैसा कि स्क्रोल की यह खबर बता रही है। ठीक है, अब आप जानते हैं एक सौ बासठ Oxygen टेंडर्स के लिए कीमत सिर्फ 201 करोड़ थी।
इस सरकार के सामने 201 करोड़ की क्या कीमत है? कुछ नहीं है। मगर फिर भी इन्होंने आठ महीने लगा दिए, आठ महीने लगा दिए Oxygen टेंडर्स जारी करने के लिए। अच्छा चलो तुमने वहाँ गलती कर दी, मान ली। अब अक्टूबर में इन्होंने एक सौ बासठ Oxygen टेंडर्स जारी किए। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, ये लोग छह महीने और लगा देते हैं। अब देखिए स्वास्थ्य मंत्रालय का यह बयान पूरे स्क्रीन पर देखिए दोस्तों। इस बयान के मुताबिक उन एक सौ बासठ Oxygen टेंट प्लांट्स में से सिर्फ बत्तीस काम कर रहे हैं, यानी कि इन्हें छह महीने का वक्त मिला, फिर भी इन्होंने सिर्फ एक सौ बासठ में से बत्तीस ही काम कर रहे थे। इसके बाद आप यह सोच सकते हैं कि भाई केंद्र सरकार क्या करे, राज्य सरकार सहयोग नहीं कर रही है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यह परियोजना पूरी तरह से केंद्र सरकार के हाथ में थी और अगर दो मिनट के लिए मैं मान भी लूँ कि राज्य सरकार उनका सहयोग नहीं कर रहे थे, तो आपके स्क्रीन पर दोस्तों यह है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट का धारा 35 की धारा 35। इस धारा 35 का इस्तेमाल करके केंद्र सरकार राज्य सरकारों पर जोर डाल सकती है। तो तिवारी जी, एक साल था मोदी सरकार के पास, उन्होंने कुछ नहीं किया। आपने तो डॉक्टर नीरज सचान को गिरफ्तार कर लिया। मुझे बताइए ना, इस सरकार की क्या गलती है, बताइए। अब मैं आप ही की बात करता हूँ। यह है Kanpur की खबर, पूरे स्क्रीन पर देखिए दोस्तों। इस खबर के मुताबिक लोग इतना बेबस हैं Kanpur के शमशान घाटों में कि उन्हें चार कंधा कंधा देने वाले लोग नहीं मिल रहे हैं लाश पहुँचाने के लिए। वो बिलख रहे हैं, रो रहे हैं। इस पत्रकार के मुताबिक आधिकारिक आंकड़ा कोरोना से मरने वालों का 11 था और छह सौ चौवन शव Kanpur के अलग-अलग घाटों में जले। तिवारी जी, मान लिया कि आप इलाज नहीं दे सकते, Oxygen नहीं दे सकते और आपने अपनी ताकत का इस्तेमाल करके, क्योंकि इंस्पिरेशन कहाँ से आ रहा है मैं समझ रहा हूँ, हम्म? कहाँ से आप इंस्पायर्ड हैं, यह भी मान लिया कि चलिए आपने दबंगई दिखाकर एक सचान को बाहर कर दिया, मगर मौत के बाद, मौत के बाद आप इंसान को गरिमा तक नहीं दे पा रहे हैं। आज Kanpur का वो मृतक एक आंकड़ा तक नहीं है, क्योंकि आप ये मानने को तैयार नहीं है कि उसकी मौत कोरोना से हुई है। बताइए ना, आपकी क्या सजा तय की जाए, योगी सरकार की क्या सजा तय की जाए, मोदी सरकार की सजा क्या तय की जाए, जो आज भी चुनावों की बात कर रही है, उसका पूरा फोकस चुनावों पर है। मुझे बताइए ना दोस्तों, आज जो मैंने आपको तमाम चीजें बताई हैं, इनमें से आपको कौन सी चीज गलत लग रही है? हम्म?
और आप जानते हैं, मुझे बहुत अटपटा लगता है, कई लोग कहते हैं अरे अभिसार जी आपका सारा फोकस जो है वो उत्तर प्रदेश पर होता है, आप महाराष्ट्र की क्यों नहीं बात करते हैं? देखिए, अंधभक्ति का मेरे पास कोई इलाज नहीं है, बिल्कुल इलाज नहीं है दोस्तों। इसी मंच पर महाराष्ट्र में पालघर में जब एक अस्पताल में आग लगी और वहां पर Oxygen का एक्सटिंग्विशर नहीं था, तो उसको लेकर मैंने कटघरे में खड़ा किया था उद्धव ठाकरे सरकार को। मगर मैं कुछ और कहना चाहता हूं। योगी जी तो कह रहे हैं कि कोरोना संकट ही नहीं है, बेहतर हो रही है हालत। वो कह रहे हैं Oxygen की कोई कमी नहीं है। क्या आपने कभी उद्धव ठाकरे को यह कहते सुना? शशांक यादव नाम का एक आदमी अपने दोस्त के नाना जी के लिए Oxygen का सिलेंडर मांगता है और अमेठी पुलिस उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर देती है कि आप भ्रामक जानकारी फैला रहे हो कोरोना के समय पर, और उसके नाना की मौत भी हो जाती है, एफआईआर इन्होंने दर्ज कर दी। आपने क्या उद्धव ठाकरे को ऐसा करते हुए देखा है? आपने उद्धव ठाकरे को अस्पतालों को धमकाते हुए सुना है कि अगर तुमने Oxygen को लेके शिकायत की तो मैं तुम्हें जेल में डाल दूंगा? क्या आपने उस, उनके किसी ब्यूरोक्रेट को आलोक तिवारी जी के बर्ताव करता हुए करते हुए देखा है? ये वीडियो देखिए दोस्तों, नोएडा के सीएमओ के सामने ये मां गिड़गिड़ा रही थी, रेमडेसिविर के लिए भीख मांग रही थी, और ये नोएडा में हो रहा है। ये मत सोचिए कि किसी गांव, कूचे, कस्बे में हो रहा है, ये नोएडा में हो रहा है। मुझे नहीं पता रिंकू अपने बेटे को बचा पाए या नहीं बचा पाए, क्योंकि सोशल मीडिया में कई किस्म की खबर मिल रही है और मैं अभी उसको, उसकी पुष्टि नहीं कर पाऊंगा, तो मैं इस पर कुछ नहीं कहना चाहूंगा। यह हालत है इस देश के आम इंसान की, और ज्ञान दूसरों को दिया जाता है। क्योंकि ये सब क्यों हो रहा है? ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि एक पॉलिटिकल पार्टी की साख बचानी है, एक पॉलिटिकल पार्टी को पश्चिम बंगाल में जिताना है, उत्तर प्रदेश के पंचायत चुनाव में जिताना है। मैं फिर दोहराना चाहूंगा मित्रों, ये जीत हासिल करके तुम क्या कर लोगे? मान लिया दो मई को आप पश्चिम बंगाल जीत गए, तो पश्चिम बंगाल का उससे क्या फायदा होने वाला है? क्योंकि पश्चिम बंगाल में ऐसा सीएम आसीन हो जाएगा जो फिर अस्पतालों को धमकाएगा, बोलेगा कि अगर तुमने कोरोना की कमी बताई तो मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा। ऐसा सीएम बैठ जाएगा। या फिर ऐसा सीएम बैठ जाएगा जो बोलेगा देखिए आंकड़े बताने से कोई मरा हुआ जिंदा तो नहीं हो जाएगा, जैसे कि खट्टर साहब ने कहा था। हम्म? तो अगर आप पश्चिम बंगाल में जीत भी गए तो मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश या हरियाणा या गुजरात या मध्य प्रदेश, उससे जुदा आप देश की जनता को या पश्चिम बंगाल को क्या दे पाएंगे? क्योंकि हम देख चुके हैं। जाते जाते दो खबरें मैं आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि हम पश्चिम बंगाल की बात कर रहे हैं दोस्तों। कोलकाता में कोरोना बम, आरटीपीसीआर टेस्ट में हर दूसरा व्यक्ति मिल रहा है संक्रमित। दूसरी खबर देखिए, न्यूज 18 की है। बंगाल में कोरोना की मार, कोलकाता में पॉजिटिविटी रेट 45 से 55 फीसदी के बीच पहुंचा। यह हालत है बंगाल की, यह हालत है कोरोना की। 2 मई के बाद दोस्तों आपको अंदाजा नहीं है कि पश्चिम बंगाल में क्या होने वाला है। मैं तो सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं दोस्तों कि पश्चिम बंगाल में जो भी जीते इंसानियत हार जाएगी। क्यों? भारतीय जनता पार्टी जीते या टीएमसी जीते, हुआ क्या? आपने 8 चरणों में मतदान कराया, आपने इतना फैला दिया, नतीजा लोग जुटते रहे चुनावी सभाओं के लिए, लोगों को ब-, बसों में भर भर के लाया जाता रहा, ममता ब-, बनर्जी रोड शो करती रही, प्रधानमंत्री लब-, जो है बड़े-बड़े सभाओं को संबोधित करते रहे, AmitShah रोड शोज करते रहे बगैर मास्क पहने। आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि 2 मई के बाद क्या होने वाला है, क्योंकि उस वक्त, क्योंकि अभी तो पश्चिम बंगाल पर फोकस पूरी तरह से चुनाव को लेकर है। देखिएगा, सोचिएगा 2 मई के बाद क्या होता है। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।